जैसी राम, जैमा मुंड मालिनी, मैं योगी सी प्रकाशनात, त्रमत्रो गुरु चैनल में अब सभी का फिर से एक बस स्वागत करता हूँ आज का विशय है महा बशीकरन एक तांतरिक प्रयोग ये कोई टोटका उपाए नहीं है, इस सीधा तांतरिक प्रयोग है नवरात्री के इस विशयश महुर्त में आप लोग इस उपाए को एपलाई कीजिए आप लोग का मनुकामना जरूर पूर्ण होगा नवाक्षर मंतर से माते सुरी का अगर अनुस्ठान करते हैं आप एक विशयश तांतरिक मंतर प्रयोग में आप लोग को बताने जा रहा हूँ आज इस नवार्ण मंतर से आप लोग अनुस्ठान अगर करते हैं आप लोग का मनुकामना जरूर पूर्ण होगा ध्यान रखे हर समय जब भी आप प्रयोग को एपलाई करेंगे आजमाएंगे जब भी कोई प्रयोग को प्रयोग में सतता होना चाहिए प्रयोग धर्म से जुरा होना चाहिए तभी जाकर प्रयोग आप लोग का सक्सेस्फुल होगा मैं आपका फ्री कर टीचार हूँ मेरे से जितना हो रहा है मैं आप लोग को अब देश दे रहा हूँ आप लोग आगे वरिये अनुस्ठान कीजिए संपूर्णो प्रोसेज में वीडियो के अंदर रहेगा मंत्र वीबरान बॉक्स पर रहेगा नीचे एरो है एरो को दबने से वीबरान बॉक्स ओपन हो जाएगा वहाँ पर मंत्र रहेगा संपूर्ण नो प्रोसेस वीडियो में रहेगा प्रोसेस जानने के लिए मुझे फोन लागाने का या SMS करने का कोई जरूरत नहीं है अगर वीडियो में कोई भी पॉइंट मेरा छूट गया तो नीचे कॉमेंट कीजिए जरूर मैं उत्तर दे दूँगा नहीं तो मैं आपडेट कर दूँगा विवरन बॉक्स पर आज का कॉंटेंट अगर आप लोग को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए सस्काइब कीजिए मेरे चैनल को साथी बेल आइकन का दबा का नोटिफिकेशन ओल कीजिए चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ तो मित्र ये जो अनुस्ठान है अनुस्ठान को आप लोग नवरात्री में कोई भी एक विशेस दिन से आप लोग शुरू कर सकते हैं जो भी आपका इच्छा हो अनुस्ठान को शुरू करने के लिए आप लोग को चाहिए एक सफित सूती का आसन और चाहिए आप लोग को अगर आप लोग चाहते हैं तो ये अनुस्ठान आप लोग किसी नदी के किनारे कर सकते हैं किसी तलाब के किनारे कर सकते हैं, गिसी कुए के किनारे बैठ के कर सकते हैं, अगर ये सारा प्रिस्तिति आप लोग के पास available नहीं है, इसमें से कोई भी option आप लोग को नहीं करना है, तो आप लोग को क्या करना है, एक कुए से या एक नदी से एक कलस जल भड़के लेके आए जिस दिन उस्ठन करेंगे उसी दिन कुए से नदी से या तलाओ से ये तीनों जगा में से कोई भी एक जगा से एक मिट्टी का बड़ा कलस में जल भड़के लेके आए उस जल को आपने सामने बिठाए, कलस में कुछ भी करने का जरूरत नहीं है माते सुरी का धैन मैं नीचे विबरन बॉक्स पे दे दूँगा सामान्यो कुझा के लिए जो भी मंत्रो उचरन करना है वो भी मैं नीचे बिबरन बॉक्स पे आप लोग के लिए डाल दूँगा माते स्थुरी के नाम से मा दुरगा का फोटो सामने रखिए माते स्थुरी का नाम से फूल दीजिए भोग लगाए धूब दीब जलाकर उत्तर दिशा की और मूँ करके आप लोग चाहे तो रुद्राश का माला इस जापनुष्ठन में ले सकते नहीं तो उंगली से भी जाप कर सकते नीचे दिये हुए एक विशेश शक्तिसाली मंत्र का आप लोग एक हजार बार अनुष्ठन करे अगर साध्यविक्ति या पार्टनार बहुत दूर रहता है तो इस मंत्रों को लगातार तीन दिन तक एपलाई करे यानि कि आजमाए मंत्र में एक विशेश जगा में एक सब्द लिखा है अमूख अमूख के जगा पर आप लोगों को पार्टनार का नाम लिखना है अमूख के जगा पर सिर्फ पार्टनार का नाम बिठा कर आप लोगों को जाप करना है यही है इस मंत्र का विशेश बाते संपूर्णो प्रोसेस में वता दिया रुद्राश का माला लेना है सफेद सूती का आसन में आप लोगों को बैठना है मू रहेगा उत्तर दिशा की ओर और धूप दीव जलेगा मातिस सूरी से पार्थना करे हाथ जोर के मातिस सूरी से बिनोती करे मा मेरा अमुक मनोकामना है इस मनोकामना है तुमें यह अनुस्ठान कर रहा हो जो भी आपके मन में इच्छा है संपुन इच्छा मातिस सूरी से निवेदान कीजिए निवेदान करने के बाद आप लोग यह अनुस्ठान करे आप लोग अगर चाते है तो आप लोग किसी के लिए अनुस्ठान करना चाते है तब भी यह मनुस्ठान को पूरस्चरन पध्धती से सिध्ध करके अगर आप लोग किसी मंत्र का अनुष्ठन करेंगे तो ये मंत्र और भी ज्यादा आप लोगों को सहायता करेगा। मैं आसा करता हूँ इस वीडियो में आप लोगों को संपुर्ण जानकरी मैं दे पाया। अगर कुछ भी मेरे से छोट गया तो नीचे कॉमेंट जरूर करें। आज का कॉंटेंट अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। मैं फिर मिलता हूँ आप से एक नए वीडियो में तब तक घर में रहिए, सेफ रहिए। हरियोम तस्सत।